Good afternoon everyone, आप सभी का स्वागत है कंपटीशन Community के इस ई लर्निंग प्लेटफॉर्म पर। मैं हूं अभिषेक गौरहा और हम डील कर रहे हैं current affairs. आज है 26 जून यानी कि वेंसडे, और आज हमारे लिए है नेशनल और इंटरनेशनल current affairs डे, यानी कि राष्ट्रीय और अंतरराष्ट्रीय वे सभी समसामयिकी घटनाएं जो हमारे एग्जाम के पर्सपेक्टिव से हमारे लिए उपयोगी होंगी, उनको हम डील करेंगे। आज के सेशन को शुरू करने से पहले फिर से आप लोगों के सामने आप लोगों के लिए जो अपॉर्चुनिटी है उसे हम सामने लेकर के आ रहे हैं। Pre+Mains यानी कि छत्तीसगढ़ लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित कराई जाने वाली जो राज्य सेवा परीक्षा होती है, छत्तीसगढ़ पब्लिक सर्विस कमीशन द्वारा कंडक्ट कराई जाने वाली जो स्टेट सर्विसेज की एग्जामिनेशन होती है, जो तीन चरणों में होती है, प्रीलिमिनरी एग्जाम्स, Mains और फिर इंटरव्यू। उनके जो दो मुख्य चरण होते हैं यानी कि प्रीलिमिनरी एग्जाम्स और Mains एग्जाम्स, उन दोनों के ही लिए एक डेडिकेटेड और इंटीग्रेटेड आपके लिए टेस्ट सीरीज हम क्या कर रहे हैं, लॉन्च कर रहे हैं। और ये कब से होने वाला है? ये होने वाला है आप लोगों का 30 जून से शुरू होने वाला है। और ये किस रूप में आपको देखने मिलेगा? इंटीग्रेटेड रूप में आप लोगों को प्रीलिम्स और Mains के रूप में देखने को मिलेगा। कुल मिलाकर के इसमें क्या होंगे, 85 टेस्ट होंगे। एक ही सिलेबस में पहले आप लोगों को, मतलब एक ही सिलेबस में एक ही दिन में आप लोगों को बहुविकल्पीय प्रश्नों को भी सॉल्व करने का एक्सपीरियंस होगा और साथ में उन्हीं को सब्जेक्टिव वे में भी डील करने का आप लोगों को क्या होगा, एक्सपीरियंस दिया जाएगा। आप लोगों का टाइम ज्यादा वेस्ट ना हो इसलिए ये इंटीग्रेटेड अप्रोच पर भी ये क्या किया जा रहा है, टेस्ट सीरीज को लॉन्च किया जा रहा है। कुल मिलाकर के इसमें 85 टेस्ट होने हैं, जिसमें से 55 जो होंगे वो आपके किसके लिए होंगे डेडिकेटेड, आपके प्रीलिमिनरी एग्जाम्स के लिए डेडिकेटेड होंगे। और जो 30 टेस्ट होंगे वो कुल मिलाकर के किसके लिए होंगे, Mains के लिए आपका डेडिकेटेड होंगे। दोनों ही एक साथ शुरू हो रहे हैं 30 जून 2024 को। और आपका जो Mains का टेस्ट सीरीज है वो खत्म हो जाएगा कब, 10 नवंबर 2024 को। यानी कि ये आप लोगों को एक लॉन्ग टर्म टेस्ट सीरीज के रूप में देखने को मिल रहा है, क्योंकि आप लोगों का प्रीलिम्स का एग्जाम्स फरवरी में होते हैं जनरली सेकेंड वीक के संडे को, इसलिए डेडिकेटेडली जो प्रीलिम्स के टेस्ट होंगे वो 10 नवंबर के बाद से भी कंटिन्यू रहेंगे। कब तक, 15 जनवरी तक। तो ये आप स्टूडेंट्स के लिए, आप स्टूडेंट्स के उपयोग के लिए एक क्या लाया जा रहा है, इंटीग्रेटेड अप्रोच में टेस्ट लाया जा रहा है। बाईलिंगुअली ये टेस्ट होंगे, हिंदी इंग्लिश दोनों में ही। वेल एक्सप्लेन्ड आप लोगों को मॉडल आंसर यहाँ पे देखने को मिलेगा। रिजल्ट डिक्लेरेशन बिल्कुल ऑन टाइम किया जाएगा, जिससे कि आप लोगों को ज्यादा वेट ना करना पड़े।
और ये जो टेस्ट हैं ये हमारे चयनित जो स्टूडेंट्स हैं हमारे संस्थान से, उनके मार्गदर्शन में और हमारे जो एक्सपर्ट फैकल्टीज रहे हैं जिनके मार्गदर्शन में स्टूडेंट्स का चयन हुआ है, उन सभी की एक्सपर्ट टीम द्वारा क्या किया जा रहा है, इसे बनाया जा रहा है। 24 आवर्स का आपको यहाँ पर क्या देखने मिलेगा, डाउट सॉल्विंग एट गेटवे देखने मिलेगा, यानी कि 24/7 आप कभी भी आपके टेस्ट सीरीज से संबंधित जो डाउट्स हैं उनको आप हमसे पूछ सकते हैं। और साथ-साथ पूर्णतः ये क्या रहेगा, एग्जाम ओरिएंटेड रहेगा, कोई भी फिजूल की बातें यहाँ पर नहीं रहेंगी। और ये पूरा कंप्लीट आप लोगों का क्या किया जाएगा, सिलेबस को कवर कराया जाएगा। आप लोग इसके अधिक इंफॉर्मेशन के लिए हमारे वेबसाइट पर जा सकते हैं, हमारे टेलीग्राम के चैनल में जा सकते हैं। हमारे जो पांच ब्रांचेस हैं, यानी कि बिलासपुर का मंगला ब्रांच और गांधी चौक का ब्रांच, रायपुर का ब्रांच, दुर्ग का ब्रांच और राजनांदगांव के ब्रांच, आप सभी जगह वॉक इन करके भी क्या ले सकते हैं, इसके बारे में इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। जो इनिशियल स्टूडेंट्स होंगे, इनिशियल कुछ चुनिंदा स्टूडेंट्स को क्या दिया जाएगा, 60% का ऑफ भी यहाँ पर दिया जाएगा आपके कम, आपका जो ये कॉम्प्रिहेंसिव टेस्ट सीरीज है उसमें, है ना। तो यहां से आप लोग इसको क्या कर सकते हैं, अवेल कर सकते हैं, ठीक है। और ये आप लोगों के एग्जाम के लिए क्या होने वाला है, बहुत ही उपयोगी होने वाला है। तो इसी के साथ में आज शुरू करते हैं आज का हमारा सेशन, जो है क्या, राष्ट्रीय और अंतरराष्ट्रीय समसामयिकी, जो जून के तीसरे हफ्ते में हमारे लिए महत्वपूर्ण रही हैं। आज का वीडियो हो सकता है थोड़ा बहुत ज्यादा लंबा हो जाए, इसलिए हम कोशिश करेंगे इसे दो पार्ट्स में आप लोगों के सामने लेकर के आए, क्योंकि हमारे पास में इंफॉर्मेशंस बहुत सारी हैं बताने के लिए, टाइम हो सकता है थोड़ा कम पड़ जाए, तो हम कोशिश करेंगे कि इस वीडियो को हम आप लोगों के सामने दो पार्ट्स में लेकर के आए। देखते हैं आज का हमारा जो सेशन रहेगा उसमें हम जो फॉर्मेट हमारा फॉलो कर रहे हैं उसमें हमारे लिए क्या-क्या इंपॉर्टेंट है। सबसे पहला तो जो इंपॉर्टेंट है वो है आपका public examination prevention of unfair means 2024 का अधिनियम लागू कर दिया गया है, है ना। लोक परीक्षा अनुसूचित साधनों की रोकथाम अधिनियम 2024 को लागू कर दिया गया है। 112वां अंतरराष्ट्रीय श्रम शिखर सम्मेलन हुआ है, 112वां इंटरनेशनल लेबर समिट हुआ है। फिर बिहार में रिजर्वेशन को लेकर के जो आपका एसटी, एससी, ईबीसी और ईबी का रिजर्वेशन है उसको लेकर के कुछ इशू चल रहा है, उसको डील करेंगे। उसके बाद में हम चलेंगे कहाँ, भारतीय सरकार ने क्या किया है आपका।
जो मिनिमम सपोर्ट प्राइस होते हैं उसको घोषित कर दिया है। किसके लिए? खरीफ फसलों के लिए, यानी कि न्यूनतम समर्थन मूल्य जारी कर दिए हैं। उसके बारे में थोड़ा इंफॉर्मेशन देखेंगे। फिर एक नाग अस्त्र देखेंगे जो कि क्या है, भारत में इंडिजिनसली बिल्ड, मतलब आत्मनिर्भर भारत की ओर एक अच्छा कदम है। इसके बाद में हम देखेंगे कोई ऐसे लोग हैं क्या जो हमारे चर्चित रहे हैं जून के तीसरे हफ्ते में, तो बिल्कुल एक है आपके सिरिल रामाफोसा और दूसरे, दूसरे हैं कौन, भर्तृहरि महताब। इसके बाद में हमारे पास में क्या कोई ऐसे स्थान है जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, तो बिल्कुल हमारे पास जम्मू और कश्मीर है, क्यों है आगे देखेंगे। दूसरा है राजगीर, जहां पर क्या है, नालंदा परिसर है और ये कहां पर है, बिहार में है, इसके बारे में देखेंगे। फिर हमारे पास में कुछ रिपोर्ट्स हैं उनको देखेंगे, और किनको देखेंगे हम, कोई हमारे पास में कुछ दिवस हैं उनको भी हम देखेंगे। तो यहाँ पर हमारे पास क्या क्या हो जाएगा, वर्ल्ड रिफ्यूजी डे हो जाएगा, रिपोर्ट बाय जल जीवन मिशन हो जाएगा, वर्ल्ड पीस इंडेक्स हमारे पास में है, और international year of quantum science and technology है। ये सभी क्या है, महत्वपूर्ण दिवस हैं या फिर रिपोर्ट्स हैं या फिर वर्ष हैं, इनको देखेंगे। इसके बाद में हम लोग फाइनली पहुंच जाएंगे कहाँ, हमारा भारत का या फिर अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर हमारे लिए कौन-कौन से खेल की समसामयिकी महत्वपूर्ण है उनको भी देखेंगे। तो भारत बनाम दक्षिण अफ्रीका का महिलाओं का क्या है, महिला क्रिकेट का वन डे इंटरनेशनल का क्या चल रहा है, एक सीरीज चल रहा है, उसके बारे में देखेंगे। फिर BWF का ऑस्ट्रेलियन ओपन हुआ है, है ना, मतलब बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन द्वारा ऑस्ट्रेलियन ओपन कराया गया, उसके बारे में देखेंगे। और फाइनली यूरो कप के बारे में देखेंगे। तो आज का वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है आप लोगों के एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से लेकर के आप लोगों के सामान्य जानकारी तक के लिए आज का वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। कोशिश कीजिएगा अंत तक हमारे साथ में इस वीडियो में बने रहिएगा, है ना। सबसे पहले हमारे पास में आ जाता है क्या, public examination prevention of unfair means act 2024। What is it? It is an act to prevent unfair means in the public examination and to provide for matters connected therewith, therewith or incidental to। मतलब सार्वजनिक परीक्षाओं में अनुचित साधनों की रोकथाम और उससे संबंधित या उससे आनुषंगिक मामलों, मामलों के लिए प्रावधान करने हेतु एक अधिनियम बनाया गया है। हाल ही में हमें बहुत सारे क्या देखने मिले हैं, बैकलैशेस देखने मिले हैं हमारे जो पब्लिक एग्जामिनेशंस हैं। पब्लिक एग्जामिनेशंस मतलब आपके हाई स्कूल के एग्जाम्स, हायर सेकेंडरी स्कूल के एग्जाम्स, उसके बाद में आप लोगों के जो उच्च शिक्षा के लिए आप लोग एग्जाम्स दिलाते हैं उसमें भी, आप लोगों का जो पब्लिक सिलेक्शन होता है, पब्लिक एम्प्लॉयमेंट होती है, उसके लिए भी जो आप लोगों को एग्जाम दिलाने मिलता है, इन सभी में कहीं ना कहीं पूरे भारत के हर किसी ना किसी क्षेत्र में आप लोगों को गड़बड़ियां देखने मिल रही हैं, जिसके लिए हमारी जो सरकार है उसने एक अच्छा कदम उठाते हुए क्या किया है, एक सीधा सीधा एक आपका कानून बना दिया गया है, और जिस कानून का नाम क्या है, public examination prevention of unfair means. ठीक है, तो ये किसके लिए है? मुख्यतः ये अनुचित साधनों का जो उपयोग किया जाता है आपके सार्वजनिक परीक्षाओं में, लोक परीक्षाओं में, उनके अगेंस्ट में नियम कानून बनाने वाला एक क्या है, ये अधिनियम है, है ना। अब इसके बारे में बेसिक इंफॉर्मेशन देख लेते हैं। ये आपके संसद से पारित इसे कर दिया गया था 9 फरवरी 2024 को। आप लोग बोल रहे होंगे 9 फरवरी 2024 को इसको पारित किया गया, तो फिर इसको अभी क्यों पढ़ रहे हैं हम लोग? इसको अभी थोड़ी देर में हम समझते हैं। तो संसद द्वारा इसे पास कब किया गया है? 9 फरवरी 2024 को। इसे राष्ट्रपति की मुहर कब मिली है या फिर स्वीकृति कब प्रदान की गई है? आप लोगों को पता है, आप लोगों का जो संसद है ये तीन हिस्सों में बटा हुआ है। एक है आपका लोकसभा, एक है आपका राज्यसभा और एक है आपके पास में राष्ट्रपति। किसी भी आपके बिल को एक्ट बनने में, यानी कि किसी भी आपको आ, है ना, तो किसी भी विधेयक को, किसी भी बिल को एक एक्ट बनने में या फिर विधेयक को क्या बनने में, अधिनियम बनने में, इन तीनों चरणों से हो करके गुजरना पड़ता है। जब वो दोनों सभाओं से पास हो जाता है तब उसे बोला जाता है क्या, it has been passed by parliament, passed by parliament, या फिर इसको हम बोलेंगे क्या, संसद से पारित, संसद से पारित। जब कोई भी विधेयक या फिर बिल संसद से पारित हो जाता है उसके बाद में उसे पेश किया जाता है किसे, राष्ट्रपति को, और जब वो राष्ट्रपति की उसमें क्या हो जाती है, स्वीकृति मिल जाती है या फिर एसेंट मिल जाता है, राष्ट्रपति का, तब जाकर के ये जो विधेयक होता है, बिल होता है, ये क्या बन जाता है, अधिनियम बनता है। और तब जाकर के इसे भारत देश की ऑफिशियल गैजेट में क्या कर दिया जाता है, पब्लिश कर दिया जाता है, है ना। तो संसद से इसे कब पारित कराया गया था? 9 फरवरी 2024 को। एक एक डेटा आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है। इसके बाद में राष्ट्रपति की मुहर इसमें कब लगी है? तो 12 फरवरी 2024 को इसमें क्या मिल गया है, राष्ट्रपति की मुहर लग गई है। लेकिन इसको इंप्लीमेंट कब से किया गया है, मतलब लागू कब से किया गया है? तो इसे लागू किया गया है 21 जून 2024 से, क्योंकि ये जो आपका अधिनियम है, ठीक है, आगे देखते हैं इसके अधिनियम के बारे में। ये जो अधिनियम है ये 6 चैप्टर्स, 19 सेक्शंस और एक शेड्यूल में बटा हुआ है। मतलब आप लोगों से डायरेक्टली क्वेश्चन ये पूछा जा सकता है, which of the following statement is true about the public examination prevention of unfair means. और आप लोगों से यहां से क्या पूछे जा सकते हैं, स्टेटमेंट वाले सवाल पूछे जा सकते हैं। क्या इसमें 9 चैप्टर्स हैं, क्या इसमें 10 सेक्शंस हैं, या इसमें 6 आपके शेड्यूल्स हैं। तो आप लोग को ध्यान रखना है, 6 अध्यायों की 9 धाराओं में इसे क्या किया गया है, बांटा गया है। 6 अध्यायों के 9 धाराओं में इन्हें बांटा गया है और साथ में एक अनुसूची है इसमें, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और इसी 6 अध्यायों में से जो पहला अध्याय है जिसे हम प्रीलिमिनरी के नाम से जानते हैं, एक मैं कोशिश करूंगा पूरा डिटेल्ड वीडियो आप लोगों के लिए इस अधिनियम के ही ऊपर बेस करके लेकर के आऊं। फिलहाल आप लोग जो बेसिक इंफॉर्मेशन है उसको देख लीजिए। ये जो 6 धारा अध्याय हैं उनमें से जो पहला धारा है उसकी खंड 2 यानी कि धारा 1 का खंड 2 में ये बताया गया है कि इसे, ये जो आपका अधिनियम है या फिर ये कानून है, ये उस दिन से भारत में लागू हो जाएगा जिस दिन से भारत सरकार या फिर भारत की जो कार्यपालिका है वो उसे क्या कर देगी, ऑफिशियल गैजेट में, भारत के आधिकारिक राजपत्रक में क्या कर देगी, प्रकाशित कर देगी उस दिन से। तो ये 12 फरवरी से लंबित था इसका प्रकाशन किसमें, आपके ऑफिशियल गैजेट में। 21 जून 2024 को जो एनटीए का पूरा मामला हुआ था उसके बाद में 21 जून 2024 को आनन फानन में इसे क्या किया गया है, ऑफिशियल गैजेट में पब्लिश करा करके इसे लागू करा दिया गया है। अब इसमें कुछ एक आध दो और इंफॉर्मेशन है वो देख लेते हैं। ये वही बात कर रहा है, अध्याय 1 जो है वो प्रारंभिक सूचना से संबंधित है और यह प्रावधान करता है कि कानून उस तारीख को लागू होगा जिस दिन केंद्रीय सरकार इसे क्या करेगी, आधिकारिक राजपत्रक में अधिसूचित कर देगी। ठीक है, अब इसमें कुछ विशेष तथ्य हैं उसके बारे में हम लोग देख लेते हैं। ये जो आपका अधिनियम है लोक परीक्षा, आ, लोक परीक्षा।
अनुचित साधनों की रोकथाम अधिनियम 2024, ये अपने अंडर में किस किस को रखेगी? तो ये UPSC यानी कि यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन, जिससे आईएएस आईपीएस समेत बहुत सारे क्लास वन और क्लास टू के ऑफिसर्स का क्या होता है, चयन होता है वहां से। इसके बाद में आपका ये है आपका एसएससी यानी कि स्टाफ सिलेक्शन कमीशन, फिर आरआरबी, इसके बाद में आपका आईबीपीएस और एनटीए, ये सभी जो संस्थान है इनको भी अपने परव्यू में रखेगी। और इसमें सजा का प्रावधान क्या है, अगर कोई व्यक्ति इसमें गैर आपका क्या अनफेयर मींस का यूज करता हुआ पाया जाता है, अनुचित साधनों का यूज किया करता हुआ पाया जा सकता है, मतलब पाया जाता है, तो उसे तीन से पांच साल तक की क्या हो जाएगी, जेल का प्रावधान किया गया है। और साथ में दस लाख रुपए तक की उसमें क्या है, फाइन की राशि इसमें आप लोगों को देनी होगी, है ना। तो तीन से पांच सालों तक का क्या है इसमें इम्प्रिजनमेंट है, यानी कि जेल है, साथ में दस लाख रुपए तक का फाइन है। और अगर कोई व्यक्ति जिसे एग्जाम कंडक्ट कराने की जिम्मेदारी दी गई है वो किसी अनफेयर मींस को यूज करता हुआ पाया जाता है तो उसे एक करोड़ रुपए तक का क्या देना पड़ेगा, फाइन देना पड़ेगा। ये सभी प्रावधान किया गया है किसमें, लोक परीक्षा अनुचित साधनों की रोकथाम अधिनियम 2024 में। तो ये वेरी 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 इंपॉर्टेंट हो जाता है। मैं कोशिश करूंगा इसको पूर्णतः डील करने की, मतलब ये अधिनियम कितने चैप्टर्स में बटा हुआ है, हर चैप्टर के अंदर में आप लोगों के लिए क्या-क्या प्रावधान किए गए हैं, ताकि आप जो स्टूडेंट्स हैं ये आप अपने राइट्स के लिए क्या हो सके, अवेयर हो सके, अपने अधिकारों के लिए जागरूक हो सके। इसलिए मैं कोशिश करूंगा इसको फिर से पूरी तरह से डील करने का, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं। अगला हमारे पास में है एक सौ बारहवां अंतरराष्ट्रीय श्रम शिखर सम्मेलन, यानी कि इंटरनेशनल लेबर समिट किया गया है। कौन से नंबर का किया गया है? एक सौ बारहवां, वेरी इंपॉर्टेंट। यहां पर आप लोगों को डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जाएगा, क्या एक सौ बारहवां अंतरराष्ट्रीय श्रम शिखर सम्मेलन कब ऑर्गेनाइज किया गया? तो ये ऑर्गेनाइज किया गया है बीस जून को, बीस जून दो हज़ार चौबीस को। कहां ऑर्गेनाइज कराया गया है? ये ऑर्गेनाइज कराया गया है जिनेवा में, जो कि स्विट्जरलैंड में है। और ये क्या है, what is it? It is the most important meeting in International Labour Organization. यह अंतरराष्ट्रीय श्रम संगठन की सबसे महत्वपूर्ण बैठक है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। तीसरा जो मामला है बहुत ज्यादा important, very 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 important. Bharat के किसी भी राज्य, किसी भी यूनियन टेरिटरी में होने वाले जो भी एग्जाम्स होंगे उनके लिए ये बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण रहने वाला है। बिहार में जो वर्तमान का रिजर्वेशन का मामला हुआ है वो क्या है, आइए इसको समझते हैं। बिहार आरक्षण मुद्दा। पटना उच्च न्यायालय ने बिहार सरकार द्वारा अनुचित जनजातियों, अनुसूचित जातियों, पिछड़े वर्गों और अत्यंत पिछड़े समुदायों को दिए जाने वाले पैंसठ प्रतिशत आरक्षण को असंवैधानिक घोषित कर दिया है। और न्यायालय ने बिहार सरकार को वर्तमान 50 प्रतिशत में क्रीमी लेयर की पहचान करने और वास्तव में जरूरतमंदों को आरक्षण प्रदान करने का भी आदेश दिया है। मतलब बिहार में जो आपका पटना उच्च न्यायालय है, वहां बिहार सरकार द्वारा एक जो घोषणा की गई थी, उनकी विधायिका द्वारा पारित करा करके एक नियम बनाया गया था, जिसमें वहां पर जो आपका आरक्षण का प्रतिशत है उसे 50 परसेंट का जो कैप सुप्रीम कोर्ट द्वारा उन्नीस में इंदिरा साहनी केस के बारे में बताया गया था, उसका उल्लंघन करते हुए पैंसठ प्रतिशत का आरक्षण वहां पर लागू कराया गया। और सरकार का कहना है कि जो बिहार सरकार है या फिर बिहार राज्य है, वहां के लिए हम स्पेशल स्टेटस मतलब विशेष दर्जा बहुत समय से मांग कर रहे हैं। बिहार जो है वो सामाजिक और मानव विकास के जो आपका चरण होता है उसमें काफी पिछड़ा हुआ है। अब ऐसे राज्य में हमारा क्या है, स्पेशल सर्कमस्टेंसेस हैं, स्पेशल सर्कमस्टेंसेस हैं, कुछ विशेष ऐसे हमारे परिस्थितियां जनित हो गई हैं जिसके कारण हमें क्या करना पड़ रहा है, पैंसठ प्रतिशत का आरक्षण लागू करना पड़ रहा है। बिहार अपने राज्य में चार तरीके से क्या देता है, आरक्षण देता है। एक देता है शेड्यूल्ड ट्राइब्स यानी कि अनुसूचित जनजाति, दूसरा देता है शेड्यूल्ड कास्ट यानी कि अनुसूचित जाति, तीसरा देता है बैकवर्ड आपका बैकवर्ड क्लासेस जिसे हम बीसी कहते हैं, और तीसरा देता है एक्सट्रीमली बैकवर्ड कम्युनिटीज EBC। इन चार लोगों को क्या करता है बिहार सरकार, आरक्षण देता है। और इसी के मांग को लेकर के क्या किया था बिहार सरकार ने, एक अधिनियम पारित करा दिया था। लेकिन पटना हाई कोर्ट ने बोल दिया है कि 50 ऐसी कोई भी कंडीशंस नहीं है जिसके कारण आप लोगों को 50 परसेंट से ज्यादा क्या करना पड़े, आरक्षण को उल्लंघन करना पड़े, है ना। तो ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। यहां पर जो आपका कोर्ट है इसने आपका भारतीय संविधान की अनुच्छेद तेरह, भारतीय संविधान के अनुच्छेद तेरह का क्या किया है, प्रयोग किया है, और इसने क्या कर दिया है, आपका असंवैधानिक घोषित कर दिया है। किसे, ये जो पैंसठ प्रतिशत का आरक्षण मामला है इसे, ठीक है। अब कोर्ट ने इसके लिए क्या तथ्य दिए हैं उसको देख लेते हैं। पर्याप्त प्रतिनिधित्व का अर्थ अनुपातिक प्रतिनिधित्व नहीं है, जैसा कि इंदिरा साहनी उन्नीस सौ बयानबे में नौ न्यायाधीशों के प्रसिद्ध फैसले में स्पष्ट किया गया था।
यदि किसी वर्ग के लिए निर्धारित कोटा स्तर को राज्य की जनसंख्या के अनुपात में बढ़ाने का कोई प्रयास किया जाता है तो कुल आरक्षण प्रतिशत का अनुमेय सीमा से अधिक हो जाती है, तो यह असंविधान होने के असंवैधानिक होने के लिए उत्तरदायी हो जाती है। मतलब ये है कि जो आपका बिहार की सरकार है उसने ये बोला था कि हमारे पास में एसटी, एससी, बीसी और ईबीसी के पॉपुलेशन निरंतर बढ़ते जा रहे हैं, तो क्योंकि उनकी पॉपुलेशन कंटिन्यूअसली बढ़ रही है इसलिए उनको रिजर्वेशन भी ज्यादा देना चाहिए। मतलब उन्होंने किसकी बात की है, अनुपातिक प्रतिनिधित्व की बात की है, यानी कि प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन की बात की है। मतलब जितना जनसंख्या राज्य में आपके इन कैटेगरीज का होगा उन्हीं के अकॉर्डिंग उनको क्या दिया जाना चाहिए, रिजर्वेशन दिया जाना चाहिए। ये बात की है किसने, आपका बिहार सरकार ने। लेकिन हमारे सुप्रीम कोर्ट ने ये बोला है या फिर हमारे संविधान में लिखा है कि जहां पर भी हमें पर्याप्त क्या नहीं है, प्रतिनिधित्व इन लोगों का नहीं मिलता है, है ना, जिन जो एसटीज हैं, एसटीज हैं, ईबीसीज हैं या बीसीज हैं, इनका जहां पर आप लोगों को पर्याप्त प्रतिनिधित्व नहीं मिलता है वहां इनके पर्याप्त प्रतिनिधित्व के लिए, एडिक्वेट रिप्रेजेंटेशन के लिए रिजर्वेशन की क्या की जा सकती है, आपका व्यवस्था की जा सकती है। और इस आधार पर ही हमारे भारत में पूरी रिजर्वेशन की व्यवस्था चलती है। अब यहां पर इन्होंने क्या कर दिया है, उनके पॉपुलेशन के अकॉर्डिंग क्या मांगा है इन्होंने, रिजर्वेशन मांगा है, जिसको ये क्या बोल दिया है सीधा सीधा न्यायालय ने कि पर्याप्त प्रतिनिधित्व का मतलब ये नहीं होता कि आप अनुपातिक प्रतिनिधि कहें, है ना। मतलब पॉपुलेशन अगर बढ़ रही है इसका ये मतलब नहीं है कि आप लोगों का क्या बढ़ा दिया जाए, रिजर्वेशन का कोटा बढ़ा दिया जाए। उल्टा आप ये करिए कि जो आपका 50% का कैप है राज्य में बिहार में, उनमें से आप आइडेंटिफाई कीजिए कि कौन क्रीमी लेयर्स हैं। ये जो क्रीमी लेयर्स हैं इसका भी कॉन्सेप्ट आपका इंदिरा साहनी केस उन्नीस सौ बयानवे में ही आया था। उन क्रीमी लेयर्स को आप क्या कीजिए, वंचित कीजिए ये जो आपका आरक्षण है उसमें से, और जो एक्चुअली में सुदूर ग्रामों में रह रहे हैं, पहाड़ी इलाकों में रह रहे हैं, वो एक्चुअली जो लोग एक्चुअली में जिनको जरूरत है उनके लिए आप व्यवस्था कीजिए किसकी, आरक्षण की। मतलब आप अपना कैप बढ़ाने के बजाय आपका जो दिया हुआ कैप है 50% का, उसमें से आप क्रीमी लेयर को आइडेंटिफाई करके हटाइए और एक्चुअली में जिनको जरूरत है उनको आप रिजर्वेशन के परव्यू में लेकर के आइए। ये कहना है किसका, सुप्रीम कोर्ट का, है ना। लेकिन यहां पर एक बात जानने योग्य ये भी है कि जो इंदिरा साहनी केस है, सबसे पहली बात तो ये है कि ये जो आपका Indira Sawhney versus India, Union of India का केस है, इंदिरा।
Sawhney versus Union of India का ये जो पूरा केस है, इसी केस के बाद में क्या आया था, आप लोगों के देश में ये बताया गया था, हमारे देश में ये बोला गया था कि जो 50% रिजर्वेशन से ज्यादा का हम किसी भी राज्य में क्या नहीं करेंगे, अलाउ नहीं करेंगे, या फिर पूरे देश में हम 50% से ज्यादा आरक्षण को अलाउ नहीं किया जाएगा। इसके बाद में इसमें बोला गया था जो सोशली और इकोनॉमिकली बैकवर्ड क्लास है, थोड़ा सा और पीछे चलते हैं। अच्छा आइए शुरू से हम लोग इसको समझने का पूरा प्रयास करते हैं। ये बात है उन्नीस सौ उनहत्तर की, जब केंद्र में मोरारजी देसाई की, की सरकार बनती है। इस समय तक ऑलरेडी आप लोगों का अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षण दिया जा चुका था। यहां पर मोरारजी देसाई की सरकार द्वारा बीपी मंडल की अध्यक्षता में सेकंड बैकवर्ड क्लास कमेटी का गठन किया जाता है, मतलब द्वितीय पिछड़ा वर्ग समिति का गठन किया जाता है। कब किया जाता है? उन्नीस सौ उन्यासी में किया जाता है। किसकी सरकार में किया जाता है? मोरारजी देसाई की सरकार में। उन्नीस सौ अस्सी में, उन्नीस सौ अस्सी में ये जो मंडल समिति है, मंडल कमेटी, इसने क्या बोल दिया? इसने बोला सत्ताईस परसेंट। ये जो समिति थी आपकी मंडल, बीपी मंडल की अध्यक्षता में, इसे बनाया गया था सामाजिक और शैक्षणिक रूप से पिछड़ी जनसंख्या के बारे में इन्वेस्टिगेट करने के लिए बनाया गया था। मतलब सोशली और एजुकेशनली बैकवर्ड जो पॉपुलेशन है उसके बारे में इन्वेस्टिगेट करने के लिए बीपी मंडल का कमेटी बनाया गया। उन्नीस सौ अस्सी में बीपी मंडल ने अपनी रिपोर्ट में बोला सत्ताईस परसेंट रिजर्वेशन देना चाहिए किसको? सोशली एंड एजुकेशनली बैकवर्ड्स को। मतलब शैक्षणिक और सामाजिक रूप से पिछड़े हुए जो लोग हैं उन्हें 27% का अतिरिक्त क्या देना चाहिए, अतिरिक्त इन्हें आरक्षण दे दी जानी चाहिए। लेकिन हुआ ये, इस समिति की रिपोर्ट के तुरंत बाद मोरारजी सरकार क्या हो गई, गिर गई।
फिर से नए चुनाव हुए, नई सरकार बनी, बहुत सारा हुआ। कहीं ये मंडल जो समिति थी, इसकी जो सिफारिशें थी, ये कहीं ना कहीं क्या हो गई, ठंडे बस्ते में चली गई। फिर आता है आप लोगों के पास में साल उन्नीस सौ नवासी, उन्नीस सौ नवासी, और यहां पर बनती है क्या, जनता दल। जनता दल की यहां पे क्या बनती है, सरकार बनती है। और किसके नेतृत्व में बनती है सरकार? जनता दल की जो सरकार बनती है वो बनती है आपका वीपी सिंह के नेतृत्व में। मतलब यहाँ पे वीपी सिंह क्या बन जाते हैं, आपके प्रधानमंत्री बन जाते हैं। और प्रधानमंत्री बनते ही ये बोलते हैं क्या, मंडल समिति की जो सिफारिशें हैं, मंडल समिति की जो सिफारिशें हैं उन्हें क्या कर दिया जाए, लागू कर दिया जाए। और जैसे ही ये ऐसा बोलते हैं वैसे ही हमारे पूरे देश में रिजर्वेशन के पक्षकारी और रिजर्वेशन के एंटी जो लोग हैं उन सभी के बीच में अत्यंत ज्यादा हमें क्या देखने मिलता है, विवाद देखने मिलता है। पूरे देश में कई जगहों पर क्या होते हैं, दंगे फसाद होते हैं। हालांकि वो सभी चीजें हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, हमारे लिए इंपॉर्टेंट ये है जैसे ही ये 27% का यहाँ पर क्या होता है आपका लागू कर दिया जाता है अदर बैकवर्ड क्लासेस के लिए या फिर इकोनॉमिकली बैकवर्ड क्लासेस के लिए, माफ कीजिएगा socially and educationally backward classes के लिए, वैसे ही यहां पर इंदिरा साहनी, इंदिरा ये क्या करती हैं, ये जाकर के सुप्रीम कोर्ट में रिट पिटीशन लगा देती हैं। और जैसे ही ये रिट पिटीशन जारी होता है, यानी कि सुप्रीम कोर्ट में रिट पिटीशन लगता है, वैसे ही ये जो 27% का सामाजिक और शैक्षणिक रूप से आरक्षण दिया गया था इसे बढ़ा करके कितना कर दिया जाता है, 37%। और इसमें शामिल कर दिया जाता है किनको, आर्थिक रूप से पिछड़े हुए लोगों को। यानी कि 27% से बढ़ा करके कितना कर दिया गया, इसमें 37% कर दिया गया। और इसमें किनको जोड़ दिया गया, इकोनॉमिकली बैकवर्ड क्लासेस को, है ना। अब यहां पर पूरा सुप्रीम कोर्ट में मामला चलता है और 1992 में सुप्रीम कोर्ट क्या देता है, अपना फैसला देता है Indira Sawhney versus union of India के केस में। और ये क्या-क्या फैसले देता है, आइए देखते हैं।
सबसे पहली बात ये बोलता है reservation should not exceed 50% and the reservation and no reservation shall be given in promotion in public employment. मतलब ये बोलता है कि भारत देश में जो रिजर्वेशन होगा, आरक्षण होगा, वो 50% से ज्यादा नहीं होना चाहिए। दूसरी बात, जो आपका प्रमोशन है, पद, पदनियुक्ति है, पदोन्नति, उसमें आपका क्या नहीं होना चाहिए, रिजर्वेशन नहीं होना चाहिए। और तीसरी बात ये बोलता है क्रीमी लेयर का कॉन्सेप्ट लेकर के आता है, है ना। तो ये कुछ मुख्य बातें हैं जिसमें जो किसमें आती हैं, इंदिरा साहनी केसेस में आती हैं। हालांकि इसके बाद में ये जो आपका रिजर्वेशन, प्रमोशन इन रिजर्वेशन है, क्योंकि इसको सुप्रीम कोर्ट मना कर देता है, तो हमारी भारत सरकार विधायिका से 77वां संविधान संशोधन पारित करवाती है और इसके माध्यम से क्या कर दिया जाता है, राज्यों को उनके स्वविवेक पर छोड़ दिया जाता है कि वो प्रमोशन में रिजर्वेशन देना चाहते हैं कि नहीं। अगर उनके राज्य में लोक नियोजन में जो आरक्षित वर्ग हैं उनका प्रतिनिधित्व नहीं है पर्याप्त, तो वो प्रमोशन में क्या दे सकते थे, रिजर्वेशन दे सकते थे। हालांकि वो आपका पूरा का पूरा पॉलिटी का पार्ट है। अभी हम लोगों को केवल समझना यह है कि सुप्रीम कोर्ट ने क्या कर दिया है, 65% जो बिहार का आपका रिजर्वेशन रहा है उसको रद्द कर दिया है। एक जो सबसे बड़ा इशू यहां से निकल करके आ रहा है, क्योंकि बिहार एक्चुअली में क्या है, सामाजिक और मानव विकास की मुख्य धारा से काफी पीछे हो चुका है, काफी बैकवर्ड राज्य है। तो क्या ऐसे राज्यों में जब वो राज्य ही बैकवर्ड हो गया है, मतलब वहां पर सामाजिक और मानव विकास उतना नहीं हो पा रहा है, तो वहां पर एक स्पेशल सर्कमस्टेंसेस तो एक्चुअली में है, और ये स्पेशल सर्कमस्टेंसेस के को डील करने के लिए ही बिहार सरकार ने क्या किया है, अपना रिजर्वेशन का कोटा को बढ़ाया है। इंदिरा साहनी का जो केस हुआ उन्नीस सौ बयानबे में, इसमें भी सरकार ने बोला है कि 50% से ज्यादा रिजर्वेशन तो नहीं होना चाहिए, लेकिन कुछ स्पेशल सर्कमस्टेंसेस में इसे एक्सीड किया जा सकता है। और उदाहरण के तौर पर सुप्रीम कोर्ट ने बोला कुछ लोग जो एक्सट्रीम रिमोट कंडीशंस में रहते हैं, मतलब बहुत ज्यादा क्या रहते हैं, पर्वतीय क्षेत्रों में रहते हैं या बहुत दूरगामी क्षेत्रों में रहते हैं, है ना, उनका विकास मुख्य धारा के, अ, विकास के समानांतर नहीं हो पाता, उन प्र-, उस प्रकार के केसेस में बढ़ाया जा सकता है। तो क्या ये एकमात्र स्पेशल ऐसा सर्कमस्टेंस है कि रिमोट एरियाज में रहने वाला जो व्यक्ति होगा सिर्फ उसके लिए ही रिजर्वेशन के कैप को बढ़ाया जा सकता है, या सुप्रीम कोर्ट को अपना जो, अ, आपका पॉइंट ऑफ व्यू है उसे ब्रॉड करना चाहिए? ये सवाल है, ये सभी आप लोगों के लिए भी सवाल है, हमारे लिए भी सवाल है, कोर्ट्स के लिए भी है और सरकारों के लिए भी है। क्योंकि उन्नीस सौ बयानबे के इंदिरा साहनी केस में क्या बोला गया था, special circumstances, for example people living in remote areas, दूरगामी क्षेत्रों में रहने वाले लोगों के लिए किया जा सकता है। तो क्या यही एकमात्र स्पेशल सर्कमस्टेंस है या फिर बिहार की जो एक्चुअल स्थिति है वो भी एक सर्कमस्टेंस क्रिएट करती है? ये हमारे लिए क्या हो जाता है, सवाल हो जाता है। और इसलिए ये पूरा का पूरा आरक्षण का मामला हमारे लिए बहुत ज्यादा हो जाता है क्या, इंपॉर्टेंट। अब बिहार के साथ साथ हमारे पास कुछ अन्य भी ऐसे देश हैं जहां, अन्य भी राज्य हैं जहां पर क्या है, रिजर्वेशन 50% से ज्यादा है। और उसमें से सबसे जो प्राइम आपका स्टडी के लिए एक राज्य है वो है तमिलनाडु। तमिलनाडु एकमात्र ऐसा राज्य है जिसने 69% आपका जो रिजर्वेशन है इसे यथावत रखा है 1993 से लेकर के अभी तक। बाकी जो राज्य हैं वहां जब भी 50% से ज्यादा हुआ है आरक्षण, उसे कोर्ट ने, चाहे वो लोकल हाई कोर्ट हो चाहे वो सुप्रीम कोर्ट हो, उसने रद्द कर दिया है। लेकिन तमिलनाडु में ऐसा अभी तक नहीं हुआ है। क्यों नहीं हुआ है ये भी आज हम लोग समझने की कोशिश करेंगे। पहले देख लेते हैं तमिलनाडु में 69% का क्या है, आरक्षण है। वहीं जो महाराष्ट्र है वहां 68% का आरक्षण था। 2018 में 16% का मराठा रिजर्वेशन दिया गया था, किसमें, महाराष्ट्र में, जिसके बाद में वो 66% का हो गया कुल मिलाकर के। सुप्रीम कोर्ट ने बाद में इसे क्या कर दिया, रद्द घोषित कर दिया। फिर उड़ीसा में 11% एक्स्ट्रा रिजर्वेशन दिया गया था इकोनॉमिकली बैकवर्ड्स को, तो वहां पे रिजर्वेशन कितना हो गया था, 61% हो गया था। बाद में इसे भी वहां की हाई कोर्ट ने कैंसिल कर दिया। हमारे छत्तीसगढ़ में भी मामला चल रहा है रिजर्वेशन का। सन 2011 में तत्कालीन रमन सरकार ने क्या कर दिया था, 50% से बढ़ा करके 58% कर दिया था। किसको, छत्तीसगढ़ के रिजर्वेशन को, जिसे हाई कोर्ट ने वर्तमान 2022 में आकर के क्या कर दिया, रद्द कर दिया, कैंसिल कर दिया, अनकॉन्स्टिट्यूशनल घोषित कर दिया। और कर्नाटक है 56% के साथ में अभी भी ऑपरेशनल, क्योंकि इसने अभी अभी हाल फिलहाल में ही क्या किया है, अपना रिजर्वेशन बढ़ाया है एसटीज और एससीज का। तमिलनाडु में 69% रिजर्वेशन कैसे हुआ, इसको समझने की कोशिश करते हैं। अच्छा ठीक है, हमारे पास यहाँ पे इंफॉर्मेशन नहीं है, मैं आप लोगों को ऐसे ही बता देता हूं। 1992 में, 1992 में पीवी नरसिम्हा राव की सरकार थी और 1993 में जयललिता क्या थी आपकी, तमिलनाडु की चीफ मिनिस्टर थी।
तमिलनाडु की क्या थी वो? चीफ मिनिस्टर थी। ये कहानी कब की है? उन्नीस सौ तिरानवे की। उन्नीस सौ तिरानवे में जो पीवी नरसिम्हा राव की सरकार थी या फिर वो जो प्रधानमंत्री थे वो अल्पमत की सरकार थी, यानी कि माइनॉरिटी सरकार थी। उनके पास में क्लियर मेजॉरिटी नहीं था। वो क्षेत्रीय दलों से क्या लिए थे, समर्थन लेकर के अपनी सरकार बनाए थे। और उन्हीं क्षेत्रीय दलों में से एक थी कौन? जयललिता की पार्टी। जयललिता ने अपने समर्थन के बदले में पीवी नरसिम्हा राव जी को कन्विंस कर लिया कि उनका, उनके राज्य में जो सिक्सटी नाइन परसेंट का रिजर्वेशन है, इसे केंद्र सरकार क्या कर दे, नौवीं अनुसूची में डाल दे, यानी कि नाइन्थ शेड्यूल में डाल दे। नाइन्थ शेड्यूल, नौवीं अनुसूची में डाल दे किसे? 69% का जो रिजर्वेशन का मामला है तमिलनाडु का, ठीक है। तो जो आपका 69% का यहाँ पर आपका क्या है, पूरा का पूरा रिजर्वेशन का मामला था तमिलनाडु को, उसको कहाँ पर डाल दिया जाए? इन्होंने बोला, इन्होंने नौवीं अनुसूची में डालने के लिए कह दिया। किसको? पीवी नरसिम्हा राव को। किसके बदले में? अपने समर्थन के बदले में। पीवी नरसिम्हा राव जी की सरकार ने इसे नौवीं अनुसूची में डाल भी दिया। और नौवीं अनुसूची का पूरा का पूरा मामला यह है, आपके भारतीय संविधान में, भारतीय संविधान का पहला संविधान संशोधन, फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट, जो कि उन्नीस सौ इक्यानवे में, इक्यावन में क्या किया गया, लागू किया गया। इसमें तीन चीजों को जोड़ा गया। एक, आपके भारतीय संविधान में अनुच्छेद 31 बी, अनुच्छेद 31 सी और साथ में अनुसूची 9। अब इस संविधान के अनुच्छेद 31 बी में यह बताया गया कि उन सभी मामलों को या वे सभी विषय जिन्हें भारतीय संविधान के अनुसूची 9 में जोड़ दिया जाएगा, उन सभी पे जो सुप्रीम कोर्ट है वो क्या नहीं कर पाएगी, हस्तक्षेप नहीं कर सकती। ये एक अधिकार छीन लिया गया किससे? सुप्रीम कोर्ट से। किसके माध्यम से? पहली संविधान संशोधन के माध्यम से उन्नीस सौ इक्यावन में हुई। अनुच्छेद 31 बी में बोला गया कि जो भी विषय भारतीय संविधान के अनुसूची 9 में शामिल कर दिए जाएंगे, वहां से जो आपका सुप्रीम कोर्ट है उसका जुडिशियल रिव्यू करने का, यानी कि न्यायिक पुनरावलोकन करने का वहां पर शक्ति खत्म हो जाएगी। नौवीं शेड्यूल में जहां पर भी कोई सब्जेक्ट गया, मतलब वहां पर कोई भी कोर्ट क्या नहीं कर सकता, उसको अपने पास बुला करके उस पर फैसला नहीं दे सकता। ये बोल दिया गया कब? उन्नीस सौ इक्यावन में।
जयललिता ने क्या कर दिया उन्नीस सौ तिरानवे में इसी नौवीं अनुसूची में, अब ये जो नौवीं अनुसूची है इसमें डालने के लिए जो प्रक्रिया है वो केवल और केवल कैसे हो सकती है, संसद के माध्यम से। तो जो जयललिता है इन्होंने कन्विंस कर लिया किसे, केंद्र सरकार को, और नौवीं अनुसूची में डलवा दिया तमिलनाडु के 69% रिजर्वेशन को, और ये बोल दिया गया कि अब कोई भी सरकार क्या नहीं कर सकती, कोई भी आपका कोर्ट, चाहे सुप्रीम कोर्ट हो, हाई कोर्ट हो, चाहे कोई भी कोर्ट हो, अब यहां पर न्यायिक पुनरावलोकन नहीं कर सकती। लेकिन सन 2007 में, सन 2007 में एक एक बातें आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट हैं। 2007 में यहां पर एक केस होता है I R Coelho versus Union of India, और इस केस में बोल दिया जाता है कि भारतीय संविधान का हर वो हिस्सा, हर वो हिस्सा जुडिशियल रिव्यू के लिए ओपन होगा, न्यायिक पुनरावलोकन किया जा सकेगा, जो भारतीय संविधान में केशवानंद भारती उन्नीस सौ छिहत्तर के, उन्नीस सौ तिहत्तर के केस के बाद में बेसिक फीचर का पार्ट होगा। स्ट्रक्चर, माफ कीजिएगा, बेसिक स्ट्रक्चर मतलब जो आपका बेसिक स्ट्रक्चर का पार्ट होगा, बुनियादी ढांचे का पार्ट होगा आपके संविधान का, उन सभी में क्या किया जा सकेगा, जुडिशियल रिव्यू किया जा सकेगा। मतलब इसने क्या किया है, नौवीं जो अनुसूची है, नाइन शेड्यूल, इसे भी अपने अंडर ले आया है। किसके अंडर, जुडिशियल रिव्यू के अंडर। लेकिन सिर्फ और सिर्फ एक मामला यहां पर है कि जुडिशियल रिव्यू तभी होगा जब ये क्या करेगा, बुनियादी ढांचे का क्या करेगा, हनन करेगा, या फिर बेसिक स्ट्रक्चर, बेसिक स्ट्रक्चर का ये क्या करेगा, हनन करेगा। तो ये पूरा का पूरा जो रिजर्वेशन का मामला है ये आप लोगों के लिए बेहद ज्यादा क्या हो जाता है, इंपॉर्टेंट हो जाता है। आज के वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हुए राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय जितने भी समसामयिकी हमारे लिए बची हुई हैं इन्हें हम कल डील करेंगे, क्योंकि एक ही वीडियो में बहुत ज्यादा लंबा हो जाएगा। इसलिए हम क्या करेंगे, बाकी का जो बचा हुआ पोर्शन है उसे कल डील करेंगे। तब तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, बेल आइकन प्रेस कर लेंगे और ज्यादा से ज्यादा लोगों तक ये इंफॉर्मेशन पहुंचा देंगे। अपनी जो स्टूडेंट्स कम्युनिटी है वहां पर ज्यादा से ज्यादा क्या करेंगे, इस इंफॉर्मेशन को पहुंचा देंगे। Thank you.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए कंपटीशन Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम COCO.